नमस्कार दोस्तों, सचिनवाजे का लैपटॉप, हार्ड डिस्क सब उसी क्रीक में मिला, जिस क्रीक में मनसूख हिरेन की लाश मिली थी, जिस क्रीक में मनसूख हिरेन को मारा गया था, उसी क्रीक में सचिनवाजे के जितने डेटा सोर्स है, वो सब मिले, NIA ने खोद खोद क सब निकाला है यहां पे hats off to NIA वो बहुत अच्छा काम कर रही है और बहुत जल्दी पता चल जाएगा कि सचिनवाजे ने क्या क्या किया है इसी बीच आज समीता पारेक जो शुशांत की काफी अच्छी दोस्त है उन्होंने एक एहम मुद्दा उठाया है उन्होंने बात की है सचिनवाजे का involvement दिशा सालियन की मौत और शुशांत के मौत में दिशा सालियन और शुशांत दोनों का mysterious circumstances में death हुआ था और सचिनवाजे दिशा सालियन से मिले थे यह on record है क्योंकि सिर्फ समीता पारेकी नहीं नरायन राने ने भी यह बात बोला था कि 5 और 6 जून 5 और 6 जून को दिशा सालियन 100 नंबर पे call करती है क्योंकि वो पुलिस को कुछ बोलना चाहती है उसके बाद 6 तारिक को सचिनवाजे दिशा से मिले थे ऐसा क्या हुआ था ऐसा क्या आप माने तो शुषानत के जान को खत्रा था and February March महिने में ही पुलिस को ये बोला गया था 2020 के February March में पुलिस जानती थी कि शुषानत के जान को खत्रा है उसके बावजूद भी 14 जून को सुषानत की मौत हो जाती है और पुलिस उसको शुशान्त और दिशा दोनों के मर्डर में involved है ये एक महत्वपूर्ण सवाल है और इसका जवाब सचिनवाजे के पास है जवाब मिलेगा सचिनवाजे के खिलाफ बहुत सारे सबूत अभी बड़ा मत हो रहे हैं सचिनवाजे को सच बताना परेगा मैं भी इसी चीज़ की उ सचिनवाजे का involvement है उस पर आपका क्या कॉमेंट है मेरे इस वीडियो के comment section पर जरूर मेंशन कीजिए दोस्तों और मेरे चैनल से regular updates अगर आपको चाहिए तो मेरे चैनल को subscribe जरूर कीजिए टेक क्यार दोस्तों जैहिंद and justice for दिशा and SSR